नमस्कार दोस्तों, मैं Raj Singh, Microsoft certified trainer. Okay friends, तो प्रीवियस वीडियो I hope आप लोगों ने देखा होगा। इस पार्ट के अंदर हम इसे कंटिन्यू कर रहे हैं आगे। तो इतना प्रैक्टिस आप लोगों ने अच्छे से कर लिया होगा। कैसा लगा आप लोग कमेंट्स सेक्शन में जाकर कमेंट्स कर सकते हो। आइए अब रिपोर्ट्स के अंदर कुछ और चीज़ों को हम कंटिन्यू करते हैं। अब यहाँ पे जो रीजन आपको दिख रहा है मैंने उसे फिर से फिल्टर में डाल दिया और यहाँ पर जाने के बाद मैंने सिलेक्ट ऑल करके ओके कर दिया। अब इस तरीके से ये डेटा हमारे सामने जो हमारी रिपोर्ट्स थी वो आ गई है। अब जैसे कि आप बार बार रीजन पे जा रहे हो, यहाँ पे बहुत सारी सेटिंग्स कर रहे हो, ठीक है, और फिर यहाँ पर आपने क्या ले लिया, डिपार्टमेंट्स भी ले लिया है, कौन सा डिपार्टमेंट देखना है, कौन सा डिपार्टमेंट नहीं देखना है। तो बार बार अब आपको डिपार्टमेंट के ऊपर भी कुछ फिल्टर जैसे ऑप्शन चाहिए कि भाई ये वाला डिपार्टमेंट ही दिखाओ, ये मत दिखाओ, और रीजन में भी चाहिए ये वाला दिखाओ, ये वाला मत दिखाओ। तो मैं आपको बहुत ही बेस्ट टूल मैं आपको बताता हूँ। Pivot table के अंदर आप जाइए, आप यहाँ पे इंसर्ट slicer पे क्लिक कीजिए। slicer पे आप क्लिक करेंगे तो ये देखिए इंसर्ट slicer का ऑप्शन आपके सामने आता है। slicer आपको क्या करेगा कि आप advance level of filtering option कर सकते हो और बहुत ही अच्छा रहता है डैशबोर्ड रिपोर्टिंग के लिए भी। अभी आप नहीं समझेंगे, जब आप देखेंगे तो आपको समझ में आएगा। तो जैसे कि slicer आपको किस टेबल पे अप्लाई करना है, तो मुझे रीजन पे अप्लाई करना है और मुझे डिपार्टमेंट पे अप्लाई करना है, तो मैं इन दोनों को सेलेक्ट करके ओके करूंगा। अब आप देखेंगे कि यहाँ पर आपके सामने दो slicer यहाँ पर आ जाता है। तो ये दोनों slicer को मैंने ऐसे ले लिया यहाँ से। तो ये जो slicer आता है तो वैसे आप slicer पे क्लिक करेंगे तो आपको slicer का एक टैब दिखेगा, उस पर आप क्लिक करेंगे तो slicer के कलर्स होंगे। तो डार्क एंड लाइट कलर्स है, तो मैं कोई भी एक कलर ले लेता हूँ। फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे ग्रीन वाला डिपार्टमेंट को दे दिया और ये रीजन को मैंने क्लिक करके आ, समझ लीजिए ब्लू वाला दे दिया, ठीक है। अब देखिए slicer काम कैसे करता है। जैसे जो आप अंदर से जाके रीजन ईस्ट वेस्ट करते थे, अब आपने यहीं पर क्लिक कर देना है। आप ईस्ट पर क्लिक कर दीजिए, आपके सामने ईस्ट का रिपोर्ट है सारा का सारा, ठीक है। अब ईस्ट में आपको एडमिन का देखना है तो आप क्लिक कर दीजिए एडमिन, तो आपको ईस्ट और एडमिन का जो रिपोर्ट है वो आपके सामने आ जाएगा। तो slicer में इस तरीके से अब क्लियर करना है तो ये रहा ऑप्शन ऊपर, यहाँ पर क्लिक कर दीजिए क्लियर हो जाएगा, यहाँ पे क्लिक कर दीजिए क्लियर हो जाएगा। फ्रेंड्स मान लीजिए अभी आपको ईस्ट और वेस्ट रीजन ही चाहिए आपको, तो कैसे करना है आपको, तो आपने ईस्ट को सिलेक्ट किया, आप ईस्ट का रिपोर्ट आ गया। अब आप कंट्रोल बटन दबाइए और वेस्ट को क्लिक कीजिए। तो कंट्रोल बटन दबा के आप मल्टीपल सिलेक्शन कर सकते हो। तो यहाँ पर देखो ईस्ट और वेस्ट दोनों आ गया, तो ये ईस्ट और वेस्ट का रिकॉर्ड आ गया। उसी तरीके से मान लीजिए अपने बॉस ने बोला कि ईस्ट और वेस्ट का डेटा चाहिए, लेकिन मुझे एडमिन, फाइनेंस और सेल्स ये तीन ही डिपार्टमेंट चाहिए। आपको क्या करना है, एडमिन पे क्लिक करना है, फिर कंट्रोल बटन दबाना है, फाइनेंस पे क्लिक करना है और सेल्स पे क्लिक करना है। तो अब आपके सामने एडमिन, फाइनेंस और सेल्स इन्हीं लोगों का ब्रांच वाइज भी टोटल और डिपार्टमेंट वाइज भी टोटल, तो कितने प्रॉपर रिपोर्ट्स आप बना पा रहे हैं slicer का यूज करके। देखिए आपके सामने आपको पता भी चल रहा है कि एडमिन, फाइनेंस और सेल्स का ही डेटा आ रहा है और ईस्ट और वेस्ट का ही डेटा आ रहा है। तो इस तरीके से आपने इन दोनों पे अप्लाई किया और इस तरीके से आपने काम किया।
देखिए, जब slicer पे आप क्लिक करते हो और इंसर्ट slicer पे क्लिक करते हो तो आप इतना ही नहीं, आप और भी तरीके से slicer अप्लाई करा सकते हो। जैसे कि अगर मैं यहाँ पर क्लिक करूंगा सैलरी के ऊपर तो मैं सैलरी पे ओके कर सकता हूँ। तो एक तीसरा और यहाँ पर slicer यहाँ पर ऐड हो गया है, जहाँ पर आप देखेंगे कि इस तरीके से। अब पहले की दो क्लियर कर देते हैं। अब मान के चलिए कि आपको सिर्फ एडमिन देखना, तो आपने क्लिक कर दिया तो ये पूरा एडमिन का रिपोर्ट आ गया है आपके सभी रीजन का, ठीक है। इसको क्लियर कर देते हैं। अब सैलरी वाइज या कोई सेल्स वाइज कोई आपको ऐसे करना है तो मान के चलिए यहाँ पर 5950 ये कोई सैलरी पे किसका है, तो मैंने क्लिक कर दिया, या 7000 पे मैंने क्लिक कर दिया। तो जैसे मैंने 7000 पे क्लिक किया तो वो मुझे बता देगा कि आगरा में ये डिपार्टमेंट में इस बंदे का सैलरी या यहाँ पर इस डिपार्टमेंट में इनका सैलरी इतना है। तो इस सैलरी को भी आप यहाँ पर ऐड कर सकते हो, इसमें भी आप मल्टीपल सिलेक्शंस कर सकते हो। तो slicer का बहुत ही बढ़िया से आपने यहाँ पर यूज कर लिया, बहुत सारी चीजें slicer के रिलेटेड भी कर ली है और भी बहुत सारी चीजें हम इसके अंदर सीखेंगे। तो फिलहाल इसको प्रैक्टिस कर लीजिए, वीडियो को आप share कर दीजिए जिन लोगों को जरूरत है, अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे pivot table के अंदर जो चीज मैंने बताई है इसको अभी कभी प्रैक्टिस कर लीजिए। वीडियो पसंद आया तो आप इसे लाइक कर सकते हैं, उन लोगों तक पहुंचाइए जिन लोगों को pivot table के बारे में कुछ सीखना है।